ॐ नमः शिवाय। मैंने बहुत सारे vashikaran वीडियोस आपको यूट्यूब पे दिए हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए उनमें से कुछ मंत्र काम नहीं कर पाए। कुछ ने बहुत अच्छा काम किया है। ये ठीक वैसा ही है जैसे जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। मतलब जैसा आप चाहते हैं या सोचकर वशीभूत किसी को करते हैं, वो उसी प्रकार से वशीभूत हो जाता है। और आज का ये जो मंत्र है, ये सबसे ज़्यादा पावरफुल है या यूँ कहिए शक्तिशाली है। इस पृथ्वी का सबसे ज़्यादा पावरफुल vashikaran है ये। मतलब इसको काटना नामुमकिन है और इसकी काट हो ही नहीं सकती, क्योंकि ये जो चीज़ है ये सीधा आपके दिल, दिमाग, हर चीज़ को प्रभावित करती है। यानी कि अगर आप किसी को सच्चे दिल से वशीभूत करना चाहते हैं तो ही ये प्रयोग आजमाएं। और क्योंकि ये सबसे ज़्यादा प्रभावशाली है तो इसके आपको उपाय भी प्रभावशाली ढंग से ही करने पड़ेंगे और इसमें अगर गलती करेंगे तो इसका असर उल्टा हो जाएगा। मैं आपको साफ बता रहा हूँ, अगर एक छोटी सी गलती हुई तो इसका प्रभाव आपके ऊपर हो जाएगा और आप उसकी तरफ वशीभूत होते चले जाएंगे। ये इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि न जाने अब मैं क्या कहूँगा, तो इसमें कुछ भी नहीं करना है। सिर्फ आपको एक काम करना है, उस आदमी की या उस औरत की या वो जो भी है उसकी आपको तस्वीर लेनी है। और याद रहे, जो तस्वीर है वो बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए, साफ़ होनी चाहिए, धुंधली नहीं हो, और छोटी हो बड़ी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस फटी हुई ना हो कहीं से। उस तस्वीर को आप रख लीजिएगा। सात दिन तक आपको उस तस्वीर को सिंदूर में रखना है। मतलब किसी चीज़ में आप सिंदूर रखिए और उसमें आपको रख लीजिए उसको डब्बे में डाल के। सातवें दिन आपको उसको निकालना है। और गंगा जल आप सभी जानते हैं, जो नहीं जानते उनको मैं बता देता हूँ कि अगर गंगा जल हो आपके पास तो बहुत ही ज़्यादा ये प्रभावशाली होता है। गंगा के जल को स्वतः गंगा जल कहा जाता है। तो गंगा जल आपको लेना है और गंगा जल को आप अपने पास रखिए और अपने ये जो फ़ोटो है उसकी, उसको भी अपने पास रखना है। अब आपको करना ये है कि अपने हाथ में एक कटोरे में गंगा जल डाल देना है और अपने हाथ में गंगा जल लेना है इस प्रकार से कि उसकी बूंद बूंद नीचे गिरे, सीधा ज़मीन पर गिरनी चाहिए। और आपको ज़मीन पर खड़े होना है शुक्रवार के दिन सुबह सुबह। और इसमें आप ब्रह्म मुहूर्त में भी कर सकते हैं और किसी भी टाइम कर सकते हैं, कोई समय का इतना आवेश नहीं है तो आप किसी भी समय कर सकते हैं। लेकिन अगर ब्रह्म मुहूर्त में करते हैं तो अधिक फ़ायदा मिलता है। सीधे ज़मीन पर खड़े होना है, नंगे पैर, और इस फोटो को नीचे रखना है और आपको हाथ अपने सामने करने हैं दोनों, और उनमें से गंगा जल टपकना चाहिए, सीधा उसकी तस्वीर पे गिरना चाहिए। इस प्रकार से आपको करना है। तीन बार आपको ऐसे मतलब अपने हाथ में गंगा जल लेना है और उसके बाद आपको खड़े हो जाना है और एक मंत्र को जाप करना है। ये जो मंत्र है ये बहुत ही चमत्कारी है, इसको ध्यान से सुनिए। मंत्र ध्यान से सुनिए। मंत्र है ओम री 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 क्लीम हम फट क्लीम स्वाहा। आप लोगों को मंत्र मैं दोबारा सुना देता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। मंत्र है ओम री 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 क्लीम हम फट क्लीम स्वाहा। इस मंत्र को बोलते रहना है आपको लगातार और पानी उनके चेहरे पे यानी कि तस्वीर पे कहीं पर भी लगातार गिरता रहे और ये आप करते रहिएगा, आपको रुकना नहीं है जब तक कि पानी ख़त्म ना हो जाए। आप एक कटोरे में पानी ले सकते हैं, उसमें गिरा सकते हैं। अगर ज़्यादा पानी नहीं है, ज़्यादा गंगा जल नहीं है आपके पास, तो आप तीन बार अपने हाथ में पानी लेके सामने पूर्व की दिशा में ये कर सकते हैं। वस्त्र धारण, कोई भी वस्त्र हो, कोई भी मायने नहीं रखता इसमें चीज़, बस सिर्फ आपको अपने जो मंत्र उच्चारण है उस पर ध्यान देना है। समय सुबह का होना चाहिए और पूर्व की दिशा में भी कर सकते हैं आप ये उपाय। वैसे तो अगर आप पूर्व की दिशा में करेंगे तो मेरे हिसाब से ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि हमने ज़्यादातर जितने भी प्रयोग किए हैं उसमें अच्छे रिजल्ट्स पूर्व की दिशा में मिले हैं। तो आप पूर्व की दिशा में अपना मुंह करके और पूर्व की दिशा की तरफ हाथ करके ज़मीन पे ये रख के सीधा उसकी फ़ोटो पे गिरे पानी, और ये मंत्र बोलते जाना है आपको। मंत्र मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। बहुत से मुझे साधक और साध्वी कहती हैं कि आप ये जो आपके मंत्र होते हैं ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं होते या कहीं से पढ़ने के लिए नहीं मिलते, तो उच्चारण सही नहीं हो पाता और इस कारण हम इनको कर नहीं सकते हैं। तो उनकी सुविधा के लिए मंत्र डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है और आप वहाँ से जाप कर सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि इस मंत्र का प्रयोग गलत कामों के लिए ना किया जाए। मैं बिल्कुल मना करूँगा उन लोगों को जो केवल काम वासना के लिए ये प्रयोग करेंगे, और जिन लोगों को वाकई ज़रूरत है वो ये कर सकते हैं अपने घर बार को बचाने के लिए या प्रेमी सखा किसी के लिए भी कर सकते हैं। और जिन लोगों के लिए ये मंत्र काम ना करे वो कृपया बार बार इसको ना दोहराएं, इसको ना आजमाएं, क्योंकि ये बहुत शक्तिशाली होता है और शक्ति के साथ छेड़खानी करना उचित नहीं माना जाता। तो इसको आप केवल और केवल तीन बार आजमा सकते हैं। अगर पहली बार में काम ना करे तो दूसरी बार में ये काम करता है, और अगर दूसरी बार में ना करे तो तीसरी बार में ज़रूर करता है, और अगर तीनों बार में ही काम ना करे तो फिर आपको इसको नहीं करना चाहिए। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं या आपका कोई सवाल है। इसी तरह मैं आपको वीडियो देता रहूँगा, लेकिन मुझे आपकी एक छोटी सी मदद चाहिए और वो ये कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक डिसलाइक जितना हो सके आप करिए और वीडियो को इसी तरह देखते रहिए। और मैं आपको देता रहूँगा समय समय पे अचूक टोटके और उपाय। ओम नमः शिवाय।